आज हम आपको बताएंगे कि इंदोर मंडी के अंदर प्याच के भाव कैसे बनते नजर आ रहे हैं इंदोर मंडी के अंदर प्याच के क्वालिटी इनुसार के भाव के कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और प्याच की आवकों की स्थिति कैसी है आज ओवरोल बजार का आउटलूक जानेंगे आज इंदोर मंडी के सबसे पहले नजर डालेंगे आपे प्याच के आवकों पर आपको बतादें कि इंदोर मंडी में आज प्याच की जो आवक देखने को मिली है वो लगवा 70,000 से लेकर 80,000 कट्टो की देखने को मिली है इसे बात करें अगर प्याच के क्वालिटी अनुसार भावो की तो आपको बता दें कि इंदौर मंडी में उपर में एक लोट प्याच का 200 रुपे प्रती कुइंटल तक बिक्ता नजर आया है इसे बात की जाए अगर सूपर क्वालिटी प्याच की तो इसका भाव 1900 रुपे से लेकर 2000 रुपे कुइंटल तक देखने को मिला वहीं मीडियम क्वालिटी प्याच का रेट 1500 से लेकर 1800 रुपे रहा गोल्टा कॉलिटी 1200 से लेकर 1400 रुपे प्रती कुइंटल तक बेखती नजर आईए वही जो छूटी क्वालिटी की प्याज होती है थोड़ी हलकी क्वालिटी की इसका दाम 700 रुपे से लेकर 1100 रुपे प्रती कुंटल देखने को मिला है आज इंदौर मंडी के अंदर बात करें यहां से अगर मंडी और तेजी की तो आपको बता दें कि इंदौर मंडी में आज प्याज का जो भाव है वो कल की मुकाबले समान नहीं है कोई जादा खास तेजी मंदी देखने को नहीं मिली है प्यूरिट पूर्ट मार्केट टाइम्स टीवी